हरिओम सर्वेभ्यो नमो नमः। समाजः सभ्यताश्रितः, सभ्यतामूले संस्कृतिः, संस्कृतिः संस्काराश्रितः, संस्कारमूलं साहित्य, साहित्य नाम वेदाः, भाषा संस्कृतं वेदानाम्। अद्यतः प्रवर्तमानः अस्य संस्कृतसप्ताहस्य भूरिशः वर्धापनानि शुभाशंसाश्च। एकोनविंशति शताधिकं षष्ठी नवषष्ठितमे अब्दे भारतसर्वकारेण श्रावणी पूर्णिमा संस्कृतदिवसरूपेण आधिकारिकरूपेण स्वीकृतम्। श्रावणी पूर्णिमायाः भारतीय संस्कृतेः अत्यधिकं महत्त्वम् अस्ति। अस्मिन्नेव दिवसे रक्षाबन्धनस्य पर्वः वर्तते तथा अयमेव दिवसः ऋषिपर्वरूपेण अपि मान्यते। अस्मिन्नेव दिवसे गुरुकुलेषु वेदाध्ययनाय उपनयन संस्कारस्य विधानं क्रियते। ऋषयः एव वेदानां वेदानां द्रष्टारः सन्ति, अतः एषः पर्व ऋषिपर्वः इति रूपेण अपि मान्यते। तथा वेदानां भाषा संस्कृतम्, अतः अयं दिवसः देशे विदेशे च पूर्णोल्लासेन संस्कृत दिवस रूपेण मान्यते। अस्मिन् दिवसे अस्माभिः एषः व्रतः धारणीयः यत् वयं सदैव संस्कृत अध्ययनेन स्वसंस्कारान् पुष्टिं नयामः तथा स्वजीवनशैल्यां संस्कृतस्य विश्वकल्याणयुत सिद्धान्तान् वर्तयिष्यामः। संस्कृतस्य अनुपालनेन एव अस्माकम् अस्मितायाः रक्षा संभवः। नमस्कार, मैं Dilip Vashist संस्कृत सप्ताह और संस्कृत दिवस के अवसर पर आपका अभिनंदन करता हूं। जो मैंने संस्कृत में कहा उसका कुछ हिंदी अनुवाद भी आपको प्रस्तुत कर रहा हूं कि समाज सभ्यता के आश्रित होता है, अर्थात समाज ऐसा होता है जैसी सभ्यता होती है। सभ्यता मूल है संस्कृति, और सभ्यता के मूल में संस्कृति होती है। संस्कृति संस्कारों पर आश्रित होती है और संस्कार सत साहित्य से ही प्राप्त होते हैं। और साहित्य वेदों का नाम है, सत साहित्य कौन है? वेद है, और वेदों की भाषा संस्कृत है।
अब से लेकर प्रवृत्तमान होने वाले, चलने वाले इस संस्कृत सप्ताह की मैं समग्र शुभकामनाएं आप सबको देता हूं। किंचित परिचय करा रहा हूं कि उन्नीस सौ उनहत्तर में भारतीय सरकार के द्वारा श्रावणी पूर्णिमा को संस्कृत दिवस के रूप में आधिकारिक रूप से मनाने का निर्णय लिया गया था और उसके निर्देश जारी कर दिए गए थे। इसी दिन श्रावणी पूर्णिमा के दिन ही रक्षा बन्धन का, भारतीय बंधुत्व का और भाई बहन का जो ये पर्व है, हर्षोल्लास से इसी श्रावणी पूर्णिमा को मनाया जाता है। इसलिए इसे रक्षा बन्धन दिवस भी कहा जाता है। और क्योंकि गुरुकुलों में इसी दिन वेदाध्ययन के लिए बटुकों का या ब्रह्मचारियों का उपनयन संस्कार कराया जाता है, उपनयन संस्कार वेदाध्ययन के लिए आवश्यक है, इसलिए और उस दिन गुरु परंपरा से उपनयन संस्कार कराया जाता है, अतः इसको इसको ऋषि पर्व भी कहा गया है। क्योंकि वेदों की दृष्टा ऋषि है, इसलिए इसे ऋषि पर्व भी कहा गया है। और वेदों की भाषा संस्कृत है, इसलिए इसे संस्कृत दिवस भी, संस्कृत पर्व भी कहा गया है। अतः देश और विदेशों में समग्र संपूर्ण विश्व में जहां जहां संस्कृत के अनुरागी साधक और पालक है, वो सब इस श्रावणी पूर्णिमा को संस्कृत दिवस के रूप में मनाते हैं। इस संस्कृत दिवस पर हमारे द्वारा ये व्रत धारण कर लेना चाहिए कि हम संस्कृत के सद अध्ययन के द्वारा अपने विचारों को, अपने संस्कारों को पुष्ट करें तथा संस्कृत की जो जीवन शैली है, उस जीवन शैली के सिद्धांतों को अपने जीवन में धारण कर हम अपने जीवन का, अपने जीवन को दृढ़ और सुरक्षित करें। हम जो एक विचार लेके चलते हैं कि हम संस्कृत की रक्षा करेंगे, ये बहुत छोटा विचार है। वास्तव में हम संस्कृत की रक्षा नहीं कर सकते हैं, अपितु संस्कृत के द्वारा, संस्कृत अध्ययन के द्वारा हम स्वयं की रक्षा कर सकते हैं। वही हमारी अस्मिता का परचम है और इसलिए हम सबको ये निश्चय लेना चाहिए कि हम निश्चित रूप से ही, नियमित रूप से ही संस्कृत का अध्ययन करेंगे और इसका एक लाभ और होगा। आप सोशल मीडिया पर देख रहे हैं, आजकल संस्कृत के विषय में जो दुष्प्रचार फैलाया जा रहा है, संस्कृतज्ञों के प्रति जो एक कुंठा की भावना और घृणा की भावना प्रसारित की जा रही है, बहुत से श्लोकों के अर्थ को तोड़ मरोड़ करके बहुत ही बुरे ढंग से प्रस्तुत किया जा रहा है और वो सब प्रचारित हो रहा है, क्योंकि अधिकतर लोग अब संस्कृत का प्रयोग नहीं करते हैं और जैसा भी हिंदी अनुवाद दिया जा रहा है लोग उसे सत्य मान लेते हैं, जिससे कि संस्कृत का अपयश फैलाने का प्रयास किया जा रहा है। यद्यपि मेरा ये दृढ़ विश्वास है कि संस्कृत मूल है, बीज है, जड़ है, उसका नाश संभव नहीं है। हाँ, कुछ ह्रास होना आवश्यक है और संस्कृत का ह्रास नहीं होगा।
ह्रास हम का हमारा हो सकता है यदि हम संस्कृत को छोड़ देते हैं तो। यदि हमने संस्कृत की साधना नहीं की तो हमारा ह्रास निश्चित है। संस्कृत का ह्रास, संस्कृत तो पराशक्ति है, वो देवताओं की वाणी है, उसका ह्रास नहीं हो सकता है, ये तो निश्चित है। अतः आप संस्कृत का अध्ययन करके, संस्कृत को धारण करके स्वयं का रक्षण करें, स्वयं की संस्कृति का रक्षण करें, देश का रक्षण करें, भाषा का रक्षण करें। यद्यपि भाषा के मूल में, भारोपीय भाषा परिवार के मूल में अधिकतम संस्कृत ही है, और जिस दिन वो रूट, वो भाषा, वो मूल हट गया, उस दिन हम अपनी अस्मिता से, हम अपने परिचय से हट जाएंगे। अतः आप हम सब इस ये दृढ़ व्रत को धारण करेंगे। यत् वयम अस्माकं जीवने संस्कृतस्य अनुपालनं, संस्कृतस्य अध्ययनं, संस्कृतस्य साधनम् अवश्यमेव करिष्यामः। इसी शुभकामना के साथ आप सबको जयतु सर्वभारती, वंदे मातरम।